हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का। अगर आपने फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं कांस्टेबल जीडी एग्जामिनेशन फॉर्म 2025 के लिए और आपने फॉर्म अप्लाई करते वक्त किसी भी प्रकार का जानकारी को गलती कर दिए हैं तो आपको फॉर्म को एडिट या करेक्शन करने की आवश्यकता पड़ रहा है। तो आप जानकारी को कैसे एडिट करेंगे, करेक्शन कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपने किसी भी प्रकार का जानकारी को गलती कर दिए हैं, सारी जानकारी को आप एडिट कर पाएंगे, करेक्शन कर पाएंगे। अगर आपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन करते वक्त अगर आपने किसी भी प्रकार का जानकारी को गलती कर दिया है, अगर आपने फॉर्म अप्लाई करते वक्त किसी भी प्रकार का जानकारी को गलती कर दिए हैं, जैसे कि आपका photograph, signature, exam centre, post preference, matriculation के मार्कशीट के अकॉर्डिंग जो भी जानकारी होता है वो अगर आपका गलती हो गया, कास्ट कैटेगरी, कम्युनिटी, एड्रेस, कुछ भी जानकारी अगर आपने गलती कर दिए हैं तो सारी जानकारी को आप एडिट कर पाएंगे। इसके लिए आपको ये वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करना होगा। फिर भी आपको किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं है, ना ही चॉइस सेंटर, सीआईसी सेंटर, आप खुद ब खुद घर बैठे अपना फॉर्म को सही कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे आना होगा इसका ऑफिशियल वेबसाइट में, जहाँ से इस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं, इस वाले वेबसाइट में आना होगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा लॉगिन और रजिस्टर, इसमें आपको क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है, पासवर्ड यहाँ पे फिल करेंगे, ये कैप्चा कोड आप इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे और यहाँ से इसको आप लॉगिन कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आपने सीआईसी सेंटर, कैफ़े या कहीं से भी अगर आपने फॉर्म अप्लाई करवाए हैं या किए हैं तो आपको पासवर्ड अगर आपको नहीं मिला होगा तो आप यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं। फॉरगेट पासवर्ड करने के पश्चात आपको डिटेल फिल करना है और लॉगिन कर लेना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप जैसे लॉगिन हो जाते हैं इसके डैशबोर्ड में तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सबसे फ्रंट में ही आपको देखने को मिलेगा एडिट रजिस्ट्रेशन। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त किसी भी प्रकार का जानकारी को अगर आपने गलती कर दिए हैं तो यहाँ से आपको एडिट रजिस्ट्रेशन करना होगा और अपना जानकारी को सही करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके हैं, फीस को पेमेंट कर चुके हैं, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे एडिट रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन में किसी भी प्रकार का जानकारी को गलती किए होंगे तो सबसे पहले आपको एडिट रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके बाद आपको करेक्शन का डेट में फिर से फॉर्म को अप्लाई कर देना है। इसका प्रोसेस मैं आपको सिंपली बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आपने रजिस्ट्रेशन जानकारी में कोई भी गलती नहीं है, आपका पूरा जानकारी आपका सही है। अगर आपने अप्लाई सेक्शन में गलती किए हैं तो इसके लिए आपको डायरेक्टली अप्लाई सेक्शन में जाना है।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले आपको ऊपर के स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आ जाना है आपको लाइव एग्जामिनेशन सेक्शन में। यहाँ पे लाइव एग्जामिनेशन सेक्शन में आएंगे तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, माई एप्लीकेशंस, यहाँ पे लाइव एग्जामिनेशन और आप यहाँ पे देखेंगे एप्लीकेशन हिस्ट्री। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट नहीं किए होंगे तो आप यहाँ पे माई एप्लीकेशंस में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे जो भी आपने ऑनगोइंग जितने भी रिक्रूटमेंट के लिए अगर आपने फॉर्म अप्लाई किए होंगे वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे मेरा डाटा अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे मैंने फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो यहाँ पे मेरा दिखाई नहीं दे रहा है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आपने लाइव एग्जामिनेशन सेक्शन में अगर अप्लाई का जो लिंक होता है इसमें अगर आपने क्लिक किया होगा तो आपका जो भी एप्लीकेशन होगा यहाँ से आपका ओपन नहीं होगा। जैसे कि आपको यहाँ पे अप्लाई का लिंक देखने को मिल रहा होगा, इस वाले अप्लाई वाला लिंक में क्लिक करेंगे तो ये आपका वर्क नहीं करेगा। आपको करना क्या है, माई एप्लीकेशन सेक्शन में आपको आ जाना है। माई एप्लीकेशन सेक्शन में आएंगे तो आपने जिस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किए होंगे, अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट नहीं किए होंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कंटिन्यू। कंटिन्यू में क्लिक कर देना है। इसके बाद आप जो भी जानकारी सही करना चाहेंगे वो कर सकते हैं। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके होंगे उनको अभी यहाँ पे कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा होगा, ना ही आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, ना ही यहाँ पे अप्लाई। डायरेक्ट यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। उन कैंडिडेट को करना क्या है ये भी मैं बता देता हूँ। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको क्या करना है, इस डेट को आपको याद करना है। करेक्शन का जो डेट दिया गया है वो आपका यहाँ पे पाँच ग्यारह दो हज़ार चौबीस से आपका करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे सात ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आपका करेक्शन विंडो ओपन रहने वाला है। इस बीच में आप सारी जानकारी को एडिट कर पाएंगे, करेक्शन कर पाएंगे। कैसे आपको एडिट करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको आ जाना है लाइव एग्जामिनेशन सेक्शन में। लाइव एग्जामिनेशन सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा अप्लाई। यहाँ पे आपका एक लिंक जनरेट हो जाएगा री अप्लाई। कुछ इस टाइप से आपका यहाँ पे री अप्लाई का एक लिंक आपका यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। यहीं पे कहीं और आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। री अप्लाई का जो लिंक होता है वो आपका यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, आ जाएगा। इसमें आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बात को ध्यान रखना है, अगर आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त किसी भी प्रकार का जानकारी को गलती किए हैं तो सबसे पहले आपको ओटीआर या रजिस्ट्रेशन जो जानकारी होता है वो आपको सही करना है। इसके बाद आपको आना है और री अप्लाई सेक्शन में अप्लाई कर देना है। आपको ये बात को ध्यान रखना है कि आपको री अप्लाई सेक्शन में आना ही होगा और आपको फिर से फॉर्म को अप्लाई करना ही होगा, अगर आपका कोई भी जानकारी की गलती हो गया है तो। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे करेक्शन से रिलेटेड कुछ बातें यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम बात करेंगे इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जैसे ओपन करेंगे और आपको आ जाना है टेन नंबर में। यहाँ पे आपको बताया गया है किस प्रकार अपना जानकारी सही कर सकते हैं। डेट दिया गया है आपका पाँच ग्यारह दो हज़ार चौबीस से सात ग्यारह दो हज़ार चौबीस, आपको ये डेट याद रखना है। तीन दिन का आपको टाइम दिया जाएगा। इस डेट में आपको सारी जानकारी आप सही कर सकते हैं। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन जानकारी सही करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर देना है अपना फॉर्म को। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन जानकारी अगर आपका सही है तो आप रजिस्ट्रेशन जानकारी को टच नहीं करेंगे, डायरेक्टली अप्लाई सेक्शन में जाएंगे और वहाँ से अपना जानकारी सही करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको दो टाइम दिया जाएगा फॉर्म को सही करने के लिए। अगर आप फर्स्ट टाइम करेक्शन करते हैं, आपको बाद में पता चलता है कि आपका जो भी जानकारी होता है वो आपका सही नहीं हुआ है फिर भी, तो आप दो टाइम यहाँ पे फॉर्म को सही कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद आपको कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। दो टाइम अगर आपने फॉर्म को करेक्शन कर लिया, इसके बाद आपको फिर भी पता चल रहा है कि आपका जानकारी सही नहीं हुआ है, इसके बाद आपको कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। फर्स्ट टाइम अगर आप फॉर्म को एडिट करते हैं, इस टाइम आपको दो सौ रुपया पेमेंट करना होगा, जो कि आपको ऑनलाइन मोड में फ़ीस को पेमेंट करना होगा। ऐसे ही देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आप फिर से अगर आप फॉर्म को अगर एडिट करते हैं, करेक्शन करते हैं, तो आपको 500 देना होगा, जो कि आपको ऑनलाइन मोड में फ़ीस को पेमेंट करना होगा। बहुत सारे कैंडिडेट का ये क्वेश्चन रहता है कि इन केस हमने फ़ीस को पेमेंट नहीं किया तो क्या होगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आपने फ़ीस को पेमेंट नहीं किया तो आपका कुछ भी नहीं होने वाला है। जो आपका जो पहले वाला फॉर्म है वही आपका रहने वाला है, कोई भी जानकारी आपका एडिट नहीं होगा, करेक्शन नहीं होगा। यहाँ पे आपको बताया गया है कि आप यूपीआई, भीम यूपीआई जिसके द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, उसके द्वारा आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका करेक्शन या मॉडिफिकेशन करने का जो डेट दिया गया है, इसी डेट में आपको जानकारी को सही करना है। इसके बाद ये इससे पहले आप कोई भी जानकारी को सही नहीं कर सकते हैं और आपको मौका भी नहीं दिया जाएगा, तो आपको ये बात को ध्यान रखना है। तो यहाँ पे जो भी आपको जानकारी दिया गया है वो आपको रीड कर लेना है। लास्ट नंबर में आपको बोला गया है कि आप यहाँ पे पोस्ट हो गया, फैक्स हो गया, मेल हो गया या हैंड, इसके द्वारा आप यहाँ पे कोई भी जानकारी को सही नहीं करवा सकते हैं। या कॉल के द्वारा, इसके ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा कॉल मतलब करके बहुत सारे कैंडिडेट सोचते हैं कि हमारा जानकारी सही हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। मेल भी के द्वारा आप यहाँ पे सही नहीं करवा सकते हैं, केवल आपको यहाँ पे ऑनलाइन मोड में ही जानकारी को सही कर पाएंगे, करेक्शन कर पाएंगे। तो इस प्रकार जानकारी दोस्तों, I hope आप लोगों को ये जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में मैंने आप लोगों को कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश किया कि कैसे आप कांस्टेबल जीडी एग्जामिनेशन फॉर्म 2025 का फॉर्म को एडिट करेंगे, करेक्शन करेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जैसे इसका करेक्शन का विंडो ओपन होगा उस डेट में भी मैं वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, ताकि आप लोगों को कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम ना हो फॉर्म को करेक्शन करने में, एडिट करने में।